हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से एक बम्पर वैकेंसी का notification जारी कर दिया गया है और यह बम्पर वैकेंसी काफ़ी पदों के लिए निकाली गई है और कैंडिडेट इस भर्ती का बहुत बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। जो एसएससी ने जो अभी से कुछ घंटे पहले इसकी जो है notification जारी कर दी गई है, इसकी Apply link जारी हो चुकी है। आप जल्द से जल्द इस फॉर्म की अप्लाई कर दें और दोस्तों अप्लाई करने का वीडियो आपको कल सुबह मिल जाएगा जैसे ही दोस्तों इसका लिंक जो है एक्टिवेट होता है। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बता देंगे कि कौन-कौन कैंडिडेट इस वैकेंसी को भर सकते हैं, क्या उनकी एलिजिबिलिटी कैटेगरियाँ है, कौन-कौन सी आपको जो है आपकी डॉक्यूमेंट लगेंगी, इसमें कितनी एज लिमिट होंगी, क्या आपको एज में रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। अगर दोस्तों आप जो है एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन डाल डालते हैं तो क्या आपको उसमें प्रेफरेंस मिलेगा कि नहीं मिलेगा, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। और ये जो है बम्पर वैकेंसी निकाली गई है, ये MTS की निकाली गई है, जिसमें दोस्तों आपकी काफ़ी बम्पर वैकेंसी निकाली गई है। लगभग ये जो है आठ या नौ हज़ार के बीच में लमसम में ये आपकी वैकेंसी रहने वाली है। पूरी notification से आपको इस भर्ती की पूरी अपडेट दी जाएगी। तो दोस्तों MTS की रिक्रूटमेंट आ चुकी है, multi task staff non technical की जो जिसे हम MTS शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, उसकी रिक्रूटमेंट जो है 2021 में जारी कर दी गई है। तो दोस्तों पूरी अपडेट हम आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाले हैं उसके ऑफिशियल notification से। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ऑफिशियल notification पर ले चलता हूं। पहले उससे दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों कहना चाहते हैं कि अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि एसएससी की तरफ से अगर कोई भी रिक्रूटमेंट की अपडेट आती है तो सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक मिल आप तक वीडियो बनाकर शेयर कर दी जाती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको थोड़ी शॉर्ट में notification दिखा देता हूं कि उस पर क्या-क्या लिखी है, कितनी एज है, कितनी आपकी कौन से डॉक्यूमेंट, आप कितनी जो है आपकी जो है क्वालिफिकेशन मांगी गई है, पूरी एग्जाम्पल इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखा देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि इंपॉर्टेंट डेट जो आपकी notification है वो पाँच दो दो हज़ार को जारी कर दी जाएगी और दोस्तों पाँच दो दो हज़ार इक्कीस को इसकी Apply link भी आ जाएगी। और दोस्तों इसकी जो लास्ट डेट अप्लाई करने की है वो अभी जो है निर्धारित नहीं किया गया है। और ये आपकी जो एग्ज़ाम है सीबीटी एग्ज़ाम होगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी, जो आपकी इस वीडियो जो आपकी जो एग्ज़ाम होगी आपकी जो है ऑनलाइन होगी एग्ज़ाम। आप यहाँ से फ़ी देख सकते हैं कि जनरल और ओबीसी को सौ रुपये, एससी और एसटी को कोई भी तरह का फीस नहीं देना है। और जो आप जो पेमेंट करेंगे वो किसी भी माध्यम से डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि MTS की पोस्ट जारी कर दी गई है और उसकी नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है इसके बारे में लगभग दोस्तों आठ से नौ हज़ार के बीच में ये पोस्ट निकाली जाएगी। और इसे सिर्फ 18 से लेकर 25 साल की उम्र के कैंडिडेट इसे भर सकते हैं। और दोस्तों सिर्फ आपको इस भर्ती के लिए टेंथ पास होना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों टेंथ पास ही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके पास एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन तो आप डाल सकते हैं, उसके लिए आपको प्रेफरेंस मिलेगा। आप यहाँ से देख सकते हैं कि जो आपकी रजिस्ट्रेशन लिंक है वह यानी वो कल पाँच तारीख से कल से स्टार्ट की जाएगी। लॉगिन ऑलरेडी रजिस्टर्ड लिंक भी आपको पाँच तारीख से इंतजार की जाए, आपकी जो जारी कर दी जाएगी। तो जैसा कि दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते ही आपकी notification पे आप आ जाएंगे। तो यहाँ पर क्लिक करते ही दोस्तों हमें ये notification पीडीएफ के रूप में डाउनलोड होकर आ जाएगा, जिसमें आपकी पूरी जो है विस्तार से बताई गई है कि ये क्या क्या है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो notification जारी कर दिया गया है और इसमें कहा गया है कि जो आपकी मल्टी टास्क की जो रिक्वायरमेंट है वो दो तारीख को आने वाली थी, पर किसी कारण से टेक्निकल इशू के कारण से ये आपकी जो है पाँच दो दो हज़ार इक्कीस को जारी कर दिया जाएगा। यानी दोस्तों कल आपकी MTS की फॉर्म आ जाएगी और आप वहाँ से अप्लाई कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। जैसे ही दोस्तों Apply link activate होती है तो हम आपको प्रॉपरली वीडियो दे देंगे कि आपको कैसे स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म को अप्लाई करना है, आप इसकी कितनी है एज की रिलैक्सेशन या एस सी एस टी को एज रिलैक्सेशन मिलेगी तो कितनी मिलेगी। इसमें लगभग आठ से नौ हज़ार फॉर्म आने की पूरी चांसेस लग रहे हैं, पर दोस्तों अभी तक इसके लिए कोई अपडेट नहीं आया है। जैसे ही दोस्तों अपडेट आएगा तो हम सबसे पहले अपने चैनल study zone के माध्यम से आप तक वीडियो बनाकर शेयर कर देंगे। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि SSC MTS की जैसे ही Apply link आएगी सबसे पहले हमारे चैनल study zone के माध्यम से आप तक वीडियो बनाकर शेयर किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।